दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस की तरह आज भी दो बेहतरीन स्टॉक लेके आया हूं जो कल इंट्राडे में आपको जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले। प्रॉपर टेक्निकल व्यू के अकॉर्डिंग ये दोनों ही स्टॉक आप लोगों को अपडेट किए जा रहे हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए एक नॉलेजेबल और एक एजुकेशन पर्पज से भी होने वाला है। और साथ में हम हमारा पास्ट परफॉर्मेंस भी बताने वाले हैं कि कल जो दो स्टॉक दिए थे जिनका आज इंट्राडे में कैसा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको सबसे मार्केट अपडेट दे देता हूँ। तो मार्केट में आज काफ़ी बड़ी हमें गिरावट देखने को मिली, ठीक है। लगभग तीन दिन की जो तेजी थी उस पर आज हमें ब्रेक लगते देखने को मिला है। साथ में देखेंगे तो छः स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे, तिरतालीस स्टॉक नेगेटिव और एक स्टॉक पे कुछ भी मोमेंटम नहीं हुआ। जिसमें आप टॉप गेनर की लिस्ट चेक कर सकते हो, साथ में टॉप लूजर की लिस्ट देख के चल सकते हो। तो इन्हीं में से दो धमाकेदार स्टॉक है जो कल हमें इंट्राडे में जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं। और पास्ट परफॉर्मेंस का जो फर्स्ट स्टॉक है सबसे पहले उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों हमारा जो फर्स्ट स्टॉक था वो मैस्टेक था, एक मिड कैप IT company, जिसे दोस्तों हमने 2810 से बाय करने का बोला था और 2830 का टारगेट बोला था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक ओपन हुआ था सत्ताईस सौ निन्यानवे रुपये, हाई लगाया अट्ठाईस सौ दस रुपये, मतलब हमारी पोजीशन से स्टॉक दस रुपये ऊपर गया, लेकिन उसके बाद जो हमारा एसएल था वो लेके गया। इसमें हमारा दोस्तों जो टारगेट है वो हिट नहीं हो पाया, बीच में से ही स्टॉक क्या हो गया, एक रिवर्सल लेके एक ब्रेकडाउन दे गया। तो इसमें हमें लॉस हुआ, हमारा एसएल हिट हुआ, ठीक है, जो हमारा एक्यूरेसी था वो इसमें फेल हुआ और जो हमारा रिसर्च एनालिसिस था वो गलत रहा दोस्तों, ठीक है। अब सेकंड स्टॉक को देखते हैं, सेकंड स्टॉक का परफॉर्मेंस आज कैसा रहा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड स्टॉक है हमारा कोटक महिंद्रा Bank का, ठीक है, जिसमें दोस्तों हमने 1960 से बाय करने का बोला था और 80 का टारगेट दिया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक ओपन हुआ उन्नीस सौ उनचालीस रुपये नब्बे पैसे, हाई लगाया उन्नीस सौ बयालीस रुपये पैंतालीस पैसे और स्टॉक ने धड़ाम से लो लगा दिया उन्नीस सौ अठारह सौ छियानवे रुपये। मतलब हमारा जो पोजीशन था वो इसमें हमको मिल ही नहीं पाया, हमें इसे इग्नोर करना पड़ा, ठीक है। तो एक स्टॉक में हमें लॉस हुआ, ठीक है, मैस्टेक में, और कोटक महिंद्रा Bank में हम ट्रेडिंग नहीं कर पाए, ठीक है। तो अब जो कल के लिए दो स्टॉक है उसको देख लेते हैं। फर्स्ट स्टॉक को तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है टाइटन कंपनी। टाइटन की अगर मैं बात करता हूँ तो कुछ भी आज इस स्टॉक ने मोमेंटम नहीं किया, जो आपको मैंने शुरू में दिखाया कि एक भी स्टॉक का मोमेंटम नहीं हुआ आज Nifty फिफ्टी के शेयर में, तो ये वही स्टॉक है। प्रीवियस क्लोज था चौबीस सौ सा-, वो चौबीस सौ चौंसठ रुपये, स्टॉक ओपन हुआ चौबीस सौ अस्सी रुपये पचास पैसे, हाई लगाया पच्चीस सौ छः रुपये पचपन पैसे और लो लगाया चौबीस सौ सत्रह रुपये के आसपास। स्टॉक का मोमेंटम तो बहुत जोरदार हुआ अगर आप देखेंगे तो, लेकिन दोस्तों क्या करें, स्टॉक होल्ड ही नहीं कर पाया उस मोमेंटम को। साथ में वॉल्यूम देखेंगे तो अड़तीस लाख तिरासी हज़ार क्वांटिटी का वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, मतलब क्वांटिटी तो अच्छी ट्रेड हुई दोस्तों, लेकिन स्टॉक का जो पोजीशन था वो होल्ड नहीं हो पाया। तो अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, कल के लिए क्या मोमेंटम मिलेगा ये देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो टाइटन का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है, 15 मिनट का कैंडल चार्ट है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों तो टाइटन में ये वाले लेवल का एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन और सपोर्ट पॉइंट बना हुआ है। अगर आप देखेंगे मतलब चौबीस सौ चालीस रुपये के आसपास, जैसे यहाँ पर भी आप देख सकते हो सपोर्ट बना और वहीं से रिवर्सल लिया। बैक टू बैक दोस्तों, एक कैंडल में काफ़ी बड़ी गिरावट, एक कैंडल में ही रिकवरी। यहाँ पर भी उसी सपोर्ट लेवल से स्टॉक ऊपर गया, यहाँ पर पहले रिजेक्शन दिया, रिजेक्शन देने के बाद ऊपर कैंडल ने दो कैंडल बनी 15-15 मिनट के, आप देख सकते हो 2 तारीख के आसपास उन्होंने पहले टाइम दिया, देन उसके बाद ऊपर का मूवमेंट दिखाना चालू किया, ठीक है। साथ में अगर हम देखते हैं कि जो स्टॉक का ये वाला मोमेंटम है, अगर आप देखेंगे दोस्तों चौबीस सौ अस्सी रुपये के लेवल के आसपास ये वाला लेवल आप देख सकते हो, यहाँ पर स्टॉक ने टाइम बिताया, ठीक है। फिर ये लेवल जैसे ही इसने ब्रेक किया यहाँ, यहाँ पर तो नीचे आ गया, फिर यहाँ से जैसे ही ब्रेक किया स्टॉक ऊपर भागा। अब यहाँ से लेवल ब्रेक होने के बाद यहीं से एक रिवर्सल भी ले लिया इसने, ये वाले पॉइंट से आप देख सकते हो एक मिड पॉइंट से। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे ना दोस्तों तो ये रिजेक्शन पॉइंट है। तो ये उम्मीद है कि दोस्तों ये कल की डेट में चौबीस सौ अस्सी या पच्चीस सौ रुपये का जो लेवल है ये वाला, उसको एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दे सकता है, क्योंकि मोमेंटम दोस्तों बहुत दिनों से एक ही लेवल पे वेट कर रहा है, आप देख सकते हो। तो आराम से क्या हो सकता है, एक अच्छा खासा हमें रिवर्सल यहाँ से देखने को मिल सकता है टाइटन में, ठीक है। तो ज़रूर हम इसको बाय करके चलेंगे, इसके जो लेवल है वो अपडेट मैं आप लोगों को कर देता हूँ। तो प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। जब कल की डेट में हम इस स्टॉक को अगर बाय करेंगे दोस्तों तो थोड़ा दूर से ही हम इस स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे, जो लगभग रहने वाला है पच्चीस सौ रुपये का लेवल। इस लेवल से हम पोजीशन बनाएंगे, ठीक है। टारगेट की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो पच्चीस सौ बीस का टारगेट लेके चलने वाले हैं। बीस पॉइंट का टारगेट हमारे लिए ईजिली तरीके से अचीव हो जाएगा। और उसके साथ ही एक और पॉइंट अपडेट कर देता हूं आप लोगों को दोस्तों, वो पॉइंट है हमारा Profit Guru F and call का Telegram channel, जहां पर डेली बेसिस पे से ऑप्शन के कॉल देते हैं। सबसे पहले आज हमने नौ बज के उन्नीस मिनट पे जुबिलेंट कोड का, जुबिलेंट फूड का तीन हज़ार का पुट बाय करवाया था पिचासी रुपये से। लेकिन दोस्तों एक बहुत बड़ा गलती ये हुआ कि किसी का पोजीशन एक्टिवेट हो पाया, किसी का नहीं हो पाया, क्योंकि पिचासी रुपये का बस उसने लेवल टेस्ट किया तो किसी के जो ब्रोकर है उन्होंने उसको एक्सेप्ट कर लिया और किसी का पेंडिंग में ही देखने को मिला। तो उसके कारण दोस्तों हमारे साथ भी यही हुआ। तो फिर हमें बाद में एक एसएल अपडेट करना पड़ा सिक्सटी का, यहाँ पर आप देख सकते हो, तो वो काफ़ी बड़ा एसएल हमें देखने को मिला। ये काफ़ी बड़ा कन्फ्यूज़न हो चुका था, तो लगभग इकतीस सौ पच्चीस रुपये के आसपास हमें लॉस हुआ इस लेवल पे। लेकिन दोस्तों नौ बज के बयालीस मिनट पे एक बार फिर से हमने एक लेवल दिया मारुति का सात हज़ार आठ हज़ार सात सौ का कॉल, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो जिसमें हमने बीस पॉइंट का टारगेट दिया, ठीक है, जो अचीव हुआ और दो हज़ार का जो प्रॉफिट था वो हमें देखने को मिला, मतलब लॉस लगभग अस्सी परसेंट रिकवर हुआ। तो डेली बेसिस पे ऐसे लेवल तो हम प्रोवाइड करते हैं दोस्तों इस चैनल में। साथ में दोस्तों यह हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है और ये हमारा टेलीग्राम आईडी। इनका यूज़ आप कैसे करोगे, आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछना है आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो या नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। कहीं पर भी आप हमसे कॉन्टैक्ट करेंगे, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछेंगे तो डेफिनेटली हम दोस्तों आप लोगों की हेल्प करेंगे, इसका कुछ भी चार्ज हम नहीं लेंगे। तो हमारा जो ये Telegram channel है Profit Guru F and call का, ठीक है, वो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी लेके आया है। तो दोस्तों इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। अब मैं टाइटन का आप लोगों को एसएल अपडेट कर देता हूं। दोस्तों टाइटन के अगर मैं एसएल की बात करता हूं, अगर कल की डेट में हम इस स्टॉक में एसएल लगाएंगे दोस्तों तो हम स्टॉक को पच्चीस सौ रुपये से बाय करें तो स्टॉक थोड़ा मोमेंटम देगा, तो हम चौबीस सौ नब्बे का एसएल लेके चलेंगे, मतलब दस पॉइंट का हमारा एसएल है और बीस पॉइंट का हमारा टारगेट है, ठीक है। अब चलते हैं सेकेंड स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों सेकेंड स्टॉक है हमारा बजाज ऑटो लिमिटेड। ये एक दोस्तों ऑटो सेक्टर का स्टॉक जिसमें आज दो परसेंट की धमाकेदार तेजी देखने को मिली, करीबन छब्बीस सौ आठ रुपये पचासी पैसे के आसपास स्टॉक क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था पैंतीस सौ पैंतीस रुपये, स्टॉक गैप अप ओपनिंग लिया पैंतीस सौ पचास रुपये, हाई लगाया दोस्तों छत्तीस सौ पचास रुपये और लो लगाया पैंतीस सौ इक्कीस रुपये। इस स्टॉक में भी बहुत धमाकेदार मूवमेंट हुआ। साथ में वॉल्यूम देखेंगे दोस्तों तो लगभग सात लाख साठ हज़ार क्वांटिटी का यहाँ पर वॉल्यूम देखने को मिला। स्टॉक का मोमेंटम तो बहुत अच्छा खासा हमें देखने को मिला है और उसके साथ ही अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, कल के लिए क्या मोमेंटम मिलेगा ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों बजाज ऑटो का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया और ये आवरली चार्ट आप लोगों के सामने लगा हुआ है। मैं चौदह तारीख के आसपास की बात कर रहा हूं दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चौदह तारीख के आसपास एक रिजेक्शन पॉइंट बना हुआ था लगभग फिक्स पैंतीस सौ रुपये के लेवल का। यहाँ पर आप देख सकते हो ये रिजेक्शन यहाँ पर ब्रेक किया, फिर यहाँ पर उसको सपोर्ट बनाया, फिर यहाँ पर उसको सपोर्ट बनाया। देन उसके बाद अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में मोमेंटम देखिए किस प्रकार से up and down up and down वाला हमें मोमेंटम देखने को मिल रहा। आप इसको एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी बोल सकते हो। हेड एंड शोल्डर की अगर मैं बात करता हूं तो लेफ्ट शोल्डर, ठीक है, ये मेन शोल्डर और ये राइट शोल्डर, ऐसा भी आप बोल के चल सकते हो क्योंकि आप पैटर्न देखेंगे तो हमें वही पैटर्न देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये देखिए, और ये वाले पैटर्न को आप ऐसा कर लेते हैं तो ये देखिए हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखने को मिल रहा है। अब हेड एंड शोल्डर पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ तो जो इसका ये वाला टो है उसमें एक अच्छा खासा आज हमें मोमेंटम देखने को मिला। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो मार्केट में प्रेशर था ना, तो स्टॉक पूरी तरीके से क्या हो गया, साइलेंट हो गया। लेकिन ये ऊपर ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन ये पूरा साइलेंट हो चुका था। तो एक हमें यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है स्टॉक में, जैसा आज अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला। तो आराम से यहाँ पर जब ब्रेकआउट आएगा तो एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें इस स्टॉक में देखने को मिलेगी, क्योंकि जितने भी नीचे के इंपॉर्टेंट वेरिएंट थे ये सब ब्रेक करके आ चुका है और एक बहुत ही शानदार और एक कंफर्टेबल जोन में आके स्टॉक खड़ा हो चुका है। तो इस स्टॉक को भी हम बाय करके चलने वाले हैं। तो चलिए जो लेवल है वो आपको इसमें अपडेट कर देता हूँ।
तो बजाज ऑटो के जो लेवल है उनको नोट करेगा। जब कल की डेट में हम इस स्टॉक में अगर पोजीशन बनाएंगे तो छत्तीस सौ चालीस रुपये से बनाएंगे, ठीक है, लगभग छत्तीस सौ साठ का अपना टारगेट लेके चलेंगे और लगभग दोस्तों छत्तीस सौ तीस का हमारा एसएल लेके चलने वाले हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से हम बजाज ऑटो में पोजीशन बनाने वाले जो टेक्निकल एनालिसिस ने हमारे किया है। और साथ में टाइटन, ये दोनों ही स्टॉक बेहतरीन है जिनमें हमें मोमेंटम अच्छा खासा देखने को मिल सकता है। हमारा टेक्निकल एनालिसिस इस प्रकार से बोला, आपका टेक्निकल एनालिसिस किस प्रकार से बोलता है आप उस हिसाब से ट्रेडिंग कर सकते हो, या आपके जो भी फाइनेंशियल एडवाइजर या ब्रोकर है उनसे भी कंसल्ट कर सकते हो, देन इसके बाद जाके इसमें पोजीशन बना सकते हो। प्रॉपर तरीके से गाइड करते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम का चैनल है उसको ज्वाइन करिए। कुछ भी दिक्कत हो दोस्तों स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछना है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, प्रॉपर आपकी कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा। तो ये वीडियो, ये दो बेहतरीन स्टॉक पसंद आए हैं अगर कल के लिए इंट्राडे के लिए, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।